हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस के द्वारा एक हज़ार एक सौ छियासी पोस्ट के लिए JUNIOR ASSISTANT की वैकेंसी रिलीज कर दी गई है। तो इसमें जो क्वालिफिकेशन है, ट्वेल्थ पास है with triple C. Triple C के समकक्ष भी क्या होगा मैं उसके संबंध में बताऊंगा। मैं पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन इस वैकेंसी के बारे में बताऊंगा कि इसमें आप एक बार फॉर्म में गलती कर देते हैं इसको सुधार कर सकते हैं या नहीं कर सकते, फीस कितनी है, वैकेंसी के बारे में कितने विभागों में वैकेंसी निकली हुई है, यानी मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंतर्गत दूंगा। आप इस वीडियो को देख लीजिए, सुन लीजिए, आपको फॉर्म भरने में कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। आपके सभी जो इतने भी क्वेरी होंगे सब में सबका सॉल्यूशन इस वीडियो के अंतर्गत है। मैं वीडियो में आगे बढ़ूंगा, लेकिन उससे पहले चाहूँगा चैनल पर जो हमारे मित्रगण पहली बार आए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें तथा बगल में लगे बेल आइकॉन के बटन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि आने वाली हर छोटी बड़ी सूचना जो कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के संबंध में हो सबसे पहले आपको Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से जरूर प्राप्त हो सके। जैसा कि लगातार UPSSSC का सबसे पहले न्यूज JUNIOR ASSISTANT की Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से आपने प्राप्त की होगी लाइव। अब चलते हैं, बढ़ते हैं, लेते हैं पूरी खबर हम लोग विस्तार से वन बाय वन। आप लोग यहाँ से देख सकते हैं जो फॉर्म रिलीज कर दिया गया है यूपीएसएससी के द्वारा। यहाँ से फ्रेंड्स आप देख सकते हो, है ना, advertisement of applicable for online submission only, direct recruitment, selection type general, सीधी भर्ती है। एडवर्टाइज नंबर देख सकते हैं चार दो हज़ार उन्नीस, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है छब्बीस तारीख यानी आज से, रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट है बीस जुलाई यानी बीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को। फी डिपोजिशन का लास्ट डेट है वो भी आपका बीस जुलाई, है ना। अब देख सकते हैं यहाँ से जो है आप अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ से क्लिक करिए, एडवर्टाइजमेंट का पूरी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं यहाँ से, और कोई भी इंस्ट्रक्शन आपको कुछ चाहिए तो यहाँ से आप क्लिक करके पूरी जानकारी ले। चलिए हम पूरी खबर आपसे विस्तार से लेते हैं। पूरा नोटिफिकेशन आपके समक्ष आ चुका है, देख सकते हैं आप। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग विज्ञापन संख्या चार, पूरी जो इन्फॉर्मेशन। अब हम बारी बारी से पूरी जानकारी लेते हैं, देख सकते हैं। फर्स्ट नंबर ऑनलाइन केवल आप अप्लीकेशन कर सकते हैं, है ना। और आप फॉर्म जब फाइनल सबमिट करेंगे तो आप प्रिंट आउट अपने पास ज़रूर रख लीजिएगा, ये बड़ी चीज़ है आप लोगों के लिए। अब देख सकते हैं बारी बारी से यहाँ से हम लोग ले लेते हैं पूरी खबर। अब यहाँ से देख सकते हैं आप पोस्ट के बारे में, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग विज्ञापन संख्या चार, कनिष्ठ सहायक की जो भर्ती है एक हज़ार एक सौ छियासी पोस्ट पर है। देख सकते हैं ग्रेड पे आपके जीपी जो है वो दो हज़ार रुपये की है, यानी बीस हज़ार के आसपास आपका कैश फर्स्ट टाइम आपका अकाउंट में आएगा एज अ सैलरी। देख सकते हैं पेमेंट बावन सौ से बीस दो सौ जो चलता है वही चल रहा है। अब देख सकते हैं ये इक्कीस विभागों में भर्ती आई हुई है JUNIOR ASSISTANT की। इसमें से कुछ अस्थायी पोस्ट है, कुछ जो पोस्टें हैं वो अस्थायी हैं, है ना। और जो देख सकते हैं आपका एग्जाम जो होगा वो ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है। अब कब ऑनलाइन होगा कब ऑनलाइन ऑफलाइन होगा इसके संबंध में आगे इन्फॉर्मेशन दूंगा, है ना। फॉर्म भरने के लिए आपको भारत के केवल नागरिक ही फॉर्म भर सकते हैं, किसी भी स्टेट से हो, कोई भी उससे ज़्यादा मैटर नहीं करता।
जो आवश्यक सूचना है आप देख सकते हैं। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, फ़ोटो हस्ताक्षर अब जो रजिस्ट्रेशन आप करेंगे फ़र्स्ट जो है आपका स्टेज होगा, उसके बाद आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड किया जाएगा और से जो फॉर्म के जो है इन्फॉर्मेशन और भरने होंगे, उसके बाद आपका फ़ी पेमेंट होगा, उसके बाद आपका फॉर्म का प्रिंट आउट ले लेना है फाइनल सबमिशन करने के बाद। अब बड़ी चीज़ ये है कि अक्सर कैंडिडेट के साथ ये होता है कि फॉर्म गलत भर देते हैं, बाद में बोलते हैं सर देखिए हमारा जो फॉर्म में डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया है, नाम गलत हो गया है, विलेज या सिटी का नाम गलत हो गया, तो इसका रेक्टिफाइंग कैसे किया जाए। तो ओनली वन चांस आपको रेक्टिफाइंग का मिलेगा, सुधार करने का ओनली वन चांस आपको मिलेगा, उसके संबंध में आगे इन्फॉर्मेशन देता हूँ आप। लेकिन उसमें आप जीमेल आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ये दोनों आप अपना चेंज नहीं कर सकते हैं। अपने डेट ऑफ बर्थ, नेम या फादर नेम या फिर आपका जो है जो है एड्रेस ऐसा कुछ होगा तो वो आप चेंज कर सकते हैं, बट अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपने पहले रजिस्टर्ड कर रखा है या फिर जीमेल आईडी वो आपका चेंज नहीं होगा। अब कैसे यहाँ से चेंज कर चेंज कर सकते हैं वो मैं आपको खबर देता हूँ आपको आगे वीडियो में। अब सबसे बड़ी चीज़ एज की, अब एज देख सकते हैं आप 1 जुलाई 2019 को आपको 18 साल हो जाना चाहिए और देख सकते हैं जो 18 साल से लेकर के 40 साल के बीच में ये जो फॉर्म आप अगर हैं तो भर सकते हैं, है ना। ये होगी आपकी एज एलिजिबिलिटी को लेकर के आयु योग्यता। अब देख सकते हैं आवेदन की प्रक्रिया। अभ्यर्थी आवेदन से संबंधित समस्त सूचना भरना होगा जो भी वहाँ पे आपको वो मांगेगा फॉर्म भरते वक्त। अब आगे खबर जो इंपॉर्टेंट है मैं आगे बढ़ के लेता हूँ। फोटो साइज आप जैसा कि देख सकते हैं, फोटो का आकार जो है पैंतीस मिलीमीटर है और जो है सत्तर परसेंट भाग चेहरे से आच्छादित हो, जिसमें फोटो का लगभग सत्तर परसेंट भाग आपका जो है पूरा साफ साफ हो। फोटो छः महीने के भीतर का ही हो। अब आगे देख सकते हैं तीस की बी के आसपास होना चाहिए। यहाँ से आप देख सकते हैं, मैं बताता हूँ आगे आपको। अब फीस के संबंध में देख सकते हैं, जो जनरल कैंडिडेट हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग हैं, अनुसूचित हैं, एसटी हैं, विकलांगजन हैं, तो अनारक्षित के लिए कितना है टोटल एक सौ पचासी, ओबीसी के लिए एक सौ पचासी, अनुसूचित जाति के लिए पंचानवे, एसटी के लिए पंचानवे और जो विकलांग कैंडिडेट हैं, दिव्यांग हैं, उनके लिए मात्र पच्चीस रुपया है टोटल फीस, है ना। अब फीस देख सकते हैं आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, या डेबिट कार्ड या आपके पास क्रेडिट कार्ड हो या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से। अगर आप जो है ई चालान के माध्यम से करना चाहते हो तो ओनली केवल एस बी I के ई चालान से आप पेमेंट कर सकते हो, है ना। अब आगे देख सकते हैं फॉर्म का प्रिंट आउट जैसा मैंने आपको बताया आप ज़रूर ले लीजिएगा। अब मैं आपको जो बताना चाह रहा था, आवेदन में अगर आप संशोधन करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं अभ्यर्थी अंतिम रूप से जो आपने फाइनल बिल्कुल सबमिट कर दिया हो, पेमेंट वगैरह सब कुछ सबमिट करने के बाद केवल एक बार आपको ओनली वन चांस आयोग देगा। एक बार आप अपने आवेदन में संशोधन कर सकते हैं। इसके लिए अभ्यर्थी के मुख्य पृष्ठ पर वेबसाइट के आप जो है मुख्य पृष्ठ पर जाएंगे, वहां पर आपको क्या मॉडिफाई सबमिटेड एप्लीकेशन का जो है वहां पर मिलेगा इंफॉर्मेशन। वहां से आप जैसे ही क्लिक करोगे आप देख सकते हो क्लिक करने के बाद आप विवरण भरने के बाद आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालेंगे आप और तथा ईमेल आईडी पर आपके रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर होगी और फिर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, वहाँ पर आप वन टाइम पासवर्ड एक जाएगा। इस पासवर्ड की सहायता से उसका भरा हुआ फॉर्म आपका खुल जाएगा। अभ्यर्थी अपने फॉर्म के किसी भी फील्ड से जा कर के उसको संशोधित कर सकते हैं, देख सकते हैं। परंतु परंतु अपना registered mobile number, email ID, category में किसी प्रकार का कोई संशोधन नहीं कर सकते हैं। यानी आप अपने कैटेगरी, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और रजिस्टर्ड ईमेल में कोई संशोधन नहीं कर सकते हैं। तो इन तीन चीज़ों को तो बेहद ही सावधानी से आप भरिएगा। अब आगे देख सकते हैं, अभ्यर्थी ने जितने पदों पर आवेदन किया है, सिर्फ देख सकते हैं यहाँ से, अभ्यर्थी ने जितने पदों के आवेदन किया है सिर्फ उतने ही पद में संशोधन कर सकता है। अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन के उपरांत पदों की संख्या में घटा बढ़ा नहीं कर सकता है। अभ्यर्थी केवल एक बार ही अपना फॉर्म संशोधित कर सकता है। आवेदन पत्र में संशोधन विज्ञापन की अंतिम तिथि तक तथा अथवा उसके एक सप्ताह के अंतर अर्थात सत्ताईस सात यानी सत्ताईस जुलाई तक केवल आप इसको संशोधन कर सकते हैं। सत्ताईस बीस तारीख आपका लास्ट डेट है, सत्ताईस सात दिन का टाइम मिलेगा आपको, उस बीच में आप कर सकते हैं अपना संशोधन। गलती कुछ अगर किए होंगे फॉर्म में तो आप कर सकते हैं, अन्यथा उसके बाद आप बिल्कुल इसके संबंध में भी आप रेक्टिफाइंग नहीं कर सकते हैं। अब बड़ी चीज़ देख सकते हैं आप किन किन विभागों में वैकेंसी है। हमारे बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं, सोचते हैं कि हमको ये विभाग मिल जाता, हमको ये विभाग मिल जाता। तो आप देख सकते हैं किस विभाग में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। परिवहन आयोग देख सकते हैं, जो सबसे ज़्यादा मुझे जहाँ तक लगता है वैकेंसी इसी विभाग में है, एक सौ सतासी टोटल वैकेंसी है, है ना, और सब जो है परमानेंट टाइप की है। इसमें से अनारक्षित अठासी पोस्ट के लिए हैं। तो किन किन ये सब तो मैं आप समझ ही रहे होंगे, देख ही रहे होंगे। आप देख सकते हैं परिवहन आयुक्त है, उत्तर प्रदेश मुख्यालय में है और ये शाखाओं में मिलेगा आपको, जो है विभिन्न जो है डिपो में मिल सकता है जॉब। और मुख्यालय की कुछ वैकेंसियां हैं, एक वैकेंसी के और मुख्यालय में है। उसके बाद देख सकते हैं सर्वे कमिश्नर वक्फ उत्तर प्रदेश लखनऊ, निदेशक अल्पसंख्यक कल्याण, निदेशक मुद्रण एवं लेखन सामग्री, निदेशक मत्स्य विभाग, और देख सकते हैं उप निदेशक मत्स्य विभाग में भी है, निदेशक वित्तीय संख्या के निदेशालय में वैकेंसी है, कार्यालय प्रमुख अभियंता उत्तर प्रदेश निर्माण विभाग में है। तो इस प्रकार से आप देखते हैं निदेशक पिछड़ा वर्ग ओबीसी में है, निदेशक दिव्यांगजन सशक्तिकरण में वैकेंसी है, विधि विज्ञान प्रयोगशाला में वैकेंसी है। और देख सकते हैं कार्यालय निदेशक विद्युत सुरक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ में वैकेंसी है, लेखा परीक्षा स्थानीय निधि इसमें वैकेंसी आई है प्रयागराज में। तो नागरिक सुरक्षा निदेशालय में वैकेंसी आई हुई है, इंदिरा भवन उत्तर प्रदेश लखनऊ समितियों में, सरकारी समितियों में वैकेंसी आई हुई है, पर्यटन विभाग में वैकेंसी आई हुई है और राज्य निर्वाचन आयोग में वैकेंसी आई हुई है। यहाँ से सभी समाज कल्याण में भी छाछठ वैकेंसी है, सब पर परमानेंट टाइप की हैं टोटल। तो ये देख सकते हैं पूरा जो है एक हज़ार एक सौ छियासी पोस्ट पर है। जनरल के लिए छः सौ उनसठ, ओबीसी के लिए दो सौ सोलह, उनतीस जो है एस सी है, दो सौ एस टी जो है वैकेंसी है टोटल, है ना।
अब बड़ी चीज़ ई डब्ल्यू एस के संबंध में है। कुछ कैंडिडेट ये नहीं समझ पा रहे ई डब्ल्यू एस इसमें अप्लाई है कि नहीं है, तो आप बिल्कुल कंफर्म हो जाइए। दस परसेंट आपका ई डब्ल्यू एस जो आपको आर्थिक रूप से अगर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से है तो आपको दस परसेंट जो है आरक्षण मिलेगा। उसके लिए आप फॉर्म के अंतिम डेट तक यानी 20 जुलाई तक आपको जो है आपका जो है ये सर्टिफिकेट निर्गत हो गया हो जाना चाहिए तहसील से। तहसीलदार जैसा कि आप लोग जानते हैं इसको जो है निर्गत करते हैं सर्टिफिकेट को, आपका 20 जुलाई तक बिल्कुल तैयार हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका जो है ये 26 जुलाई के पहले का हो, 20 जुलाई तक आपका अगर कंप्लीट है तो आप जो है 10 परसेंट आरक्षण के जो है सापेक्ष आपको लिया जाएगा, है ना। तो 10 परसेंट आरक्षण है, आप फॉर्म भरिए, आरक्षण का जहाँ से ई डब्ल्यू एस का मिलेगा वहाँ से आप उसको जो है यस भरिएगा, आपको उसका पूरा लाभ मिलेगा। अब ई डब्ल्यू एस का हो चुका जो बड़ी चीज़ थी। अब सबसे बड़ी चीज़ आप देखते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के संबंध में कनिष्ठ सहायक के लिए क्या होना चाहिए। तो शैक्षिक अर्हता वही पुरानी है, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा पास हो या फिर उसके समकक्ष आपने कोई डिप्लोमा अगर हुआ हो तो उसके समक्ष भी आप ये अप्लाई फॉर्म कर सकते हैं। अब हिंदी अंग्रेजी टंकण के देख सकते हैं, पच्चीस शब्द प्रति मिनट आपका होना चाहिए हिंदी में और अंग्रेजी में तीस शब्द प्रति मिनट होना चाहिए, यानी पाँच पाँच मिनट का ये लिया जाएगा। इंग्लिश में डेढ़ सौ वर्ड मिलेगा और हिंदी में आपको एक सौ पच्चीस वर्ड करने होंगे। अब बड़ी चीज़ ट्रिपल सी के लिए है कि डोयक से जो अब नाम प्रचलित में है नीलट के द्वारा, आपको कंप्यूटर संचालन में ट्रिपल सी प्रमाण पत्र या किसी सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था द्वारा उसके समकक्ष प्रदान किए कोई प्रमाण पत्र, यानी आप अगर इंटरमीडिएट से आपने कंप्यूटर सब्जेक्ट के तौर पर भी पढ़ा होगा तो आप इस फॉर्म के लिए भर सकते हैं और ट्रिपल सी के समकक्ष आप माने जाएंगे, है ना। अब अधिमानी अर्हता देख सकते हैं जो आपको कुछ अतिरिक्त नंबर दिलाएगा। तो आप देख सकते हैं अगर आपने प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की सेवा दी हो या फिर आपको एनसीसी की जो है बीस बीस या अस्सी फीसद सर्टिफिकेट आपके पास हो, है ना। अब आगे ये देख सकते हैं पूरी खबर। तो ई डब्ल्यू एस वाले बिल्कुल टेंशन ना ले, आपको ई डब्ल्यू एस का जो है पूरा लाभ मिलेगा। आप बीस जुलाई तक तैयार कर लें। यहाँ से देख सकते हैं आप, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जो दस परसेंट आरक्षण का दावा करते हैं और वे एतत् संबंधी कार्यालय ज्ञाप दिनांक 18 फरवरी दो हज़ार उन्नीस को बिंदु संख्या चार देख सकते हैं खाक एक के अंतर्गत आते हैं। तो बिंदु चार खा में थर्ड में विहित व्यवस्था के अनुसार परिवार की आय और परिसंपत्ति का प्रमाण पत्र संबंधित क्षेत्र के तहसीलदार, जिस भी आपको जहां भी आपका तहसील होगा वहां के तहसीलदार के अन्यून अधिकारी द्वारा जारी या फिर प्रमाणित प्रमाण पत्र जो आवेदन की अंतिम तिथि तक जारी की गई हो, अनिवार्य रूप से आपको प्रस्तुत करना होगा, है ना। तो यानी दस परसेंट आपका आरक्षण है, आप ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं आठ लाख रुपए से कम आपकी इनकम होनी चाहिए परिवार की, है ना। अब बड़ी चीज़ नॉर्मलाइजेशन के लेकर के है कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं ये फॉर्म अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा होगा, फॉर्म जो नंबर ऑफ जो है फॉर्म जो जो भरे जाएंगे वो ज़्यादा होंगे, या फिर आपकी परीक्षा जो है एक शिफ्ट से ज़्यादा, दो शिफ्ट, तीन शिफ्ट, दो दिन में, तीन दिन में परीक्षा कराई जाएगी, तो आपका निश्चित तौर पर नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अप्लाई होगी। जो आयोग ने पहले ही इसके सामने साइट पर, आयोग के साइट पर ये अवेलेबल है। आयोग की वेबसाइट पर जा करके आप देख सक-, सकते हैं। 22 मई को आयोग के द्वारा इसके संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था। तो आप बिल्कुल ये निश्चित रहिए, एक शिफ्ट से ज़्यादा अगर आपकी परीक्षा होती है और आपकी तो इस प्रक्रिया में आपकी जो है नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया जरूर अपनाई जाएगी, है ना। अब चयन का आधार देख सकते हैं कनिष्ठ सहायक के लिए क्या है, लिखित परीक्षा होगी या ये ऑफलाइन भी हो सकती है, ऑनलाइन भी हो सकती है, ये आयोग बाद में डिसीजन लेगा इसके संबंध में। तो जो मैं आपको ये बता दूं कि अगर नंबर आप कैंडिडेट कम होंगे तो आपकी परीक्षा ऑनलाइन भी होने की चांसेस हैं, है ना। तो ये इसके संबंध में आयोग जो है नेक्स्ट टाइम में जो है इसके संबंध में इन्फॉर्मेशन देगा, तो मैं आपको जरूर बताऊंगा वीडियो के माध्यम से, है ना। तो जैसे कनिष्ठ सहायक समान चयन प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक के पदों पर चयन हेतु तो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन लिखित परीक्षा में सीधी भर्ती रीति एवं प्रक्रिया नियमावली 2015 दिनांक 11 मई 2015 को उत्तर प्रदेश समूह के पदों पर सीधी भर्ती के लिए संबंध में कार्मिक अनुभाग दो उत्तर प्रदेश शासन के शासनादेश संख्या चार अब्लिक दो हज़ार सत्रह अब्लिक एक अब्लिक एक दो हज़ार सत्रह का दो दिनांक इकतीस आठ यानी अगस्त के अनुसार ऑफलाइन या ऑनलाइन आवेदन आपका एग्जाम कराया जा सकता है। तदनुसार लिखित परीक्षा, टंकण परीक्षा या हेतु परीक्षा का आयोजन, पाठ्यक्रम एवं परीक्षा तिथि तथा संभव सूचित किया जाएगा। तो यह समय पाठ्यक्रम भी जो है आपका इसमें सूचित नहीं किया गया है। पाठ्यक्रम या फिर आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, पूरी इन्फॉर्मेशन ये द्वारा जो सूचित किया जाएगा नेक्स्ट टाइम में, है ना। और ये भी बड़ी चीज़ आप लोगों के लिए देख सकते हैं, आयोग अभ्यर्थियों को उनके द्वारा दी गई सूचनाओं के आधार पर लिखित परीक्षा में औपबंधिक प्रवेश देगा, किंतु बाद में किसी भी स्तर पर यह पाए जाने पर कि अभ्यर्थी द्वारा गलत सूचना दी गई थी और वह इसके जो है काबिल नहीं है, आहार नहीं था, तो उसका आवेदन प्रारंभिक स्तर पर स्वीकार किए जाने योग्य नहीं था। उक्त स्थिति में अभ्यर्थना आपका निरस्त कर दिया जाएगा और यदि नियुक्ति हेतु संतुष्टि भी कर दिया गया हो तो आयोग की संतुष्टि पर वापस भी ले ली जाएगी। यानी देख सकते हैं आप, अगर आप ज्वाइनिंग भी कर लेते हैं गलत इन्फॉर्मेशन दे करके आपका सिलेक्शन हो जाता है, तो अगर फिर बाद में गड़बड़ी पाई जाती है तो आपका जो है अभ्यर्थना निरस्त कर जाएगा, नियुक्ति भी आपकी रद्द कर दी जाएगी। इस संबंध में आयोग निर्णय अंतिम होगा। और देख सकते हैं, परीक्षा भवन में नकल करने या कराने, अनुशासनहीनता, दुर्व्यवहार, अवांछनीय कार्य करने पर अभ्यर्थना आपका निरस्त कर दिया जाएगा और आपको भविष्य में परीक्षा करने, भविष्य में परीक्षा होने वाली परीक्षाओं के लिए आपको डिबार घोषित कर दिया जाएगा। अब ये भी देख सकते हैं, नियुक्ति और चयनित अभ्यर्थियों को नियमों में अपेक्षित स्वास्थ्य परीक्षण अभी आपका होगा। ये फाइनल सिलेक्शन की बातें हैं। ऐसे अभ्यर्थी, ये बड़ी चीज़ है, ऐसे अभ्यर्थी जो आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि तक, देख सकते हैं बड़ी चीज़, वांछनीय अनिवार्य अर्हता या अर्हताएँ शैक्षिक व अन्य जो भी आपके हों नहीं रखते हैं तो वे प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत विज्ञापित पदों के सापेक्ष आवेदन ना करें, क्योंकि वे पात्र नहीं हैं। अगर आपने इंटरमीडिएट की परीक्षा नहीं पास की है या फिर आपके पास जो है ट्रिपल सी नहीं है, अब बाद में ट्रिपल सी पास होंगे तो आप बिल्कुल ना करें आवेदन, आपका जो फॉर्म एप्लीकेशन ये जो आपका बाद में सब कुछ प्रक्रिया ये रद्द कर दिया जाएगा। आवेदन की अंतिम तिथि तक देख सकते हैं, आवेदन की अंतिम तिथि तक 20 जुलाई तक तथा तक धारित वांछनीय अनिवार्य होता ही आपकी विचारण हेतु रखी जाएगी, स्वीकार की जाएगी। आवेदन की अंतिम तिथि के बाद ग्रहण की गई कोई भी योग्यता, चाहे आपकी खेल, चाहे आपकी ट्रिपल सी की हो या फिर या आपकी जो है एनसीसी की हो, उस पर किसी पर कोई विचार नहीं किया जाएगा, स्वीकार नहीं किया जाएगा, है ना। आप, मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन आपके समक्ष रख दी। अगर कुछ छूटता है इसमें से और कोई भी इन्फॉर्मेशन होती है, आ, आपको कोई भी क्वेरी होती है, कोई भी प्रॉब्लम होती है फॉर्म भरने में, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आपकी सभी समस्याओं का समाधान Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से ज़रूर होगा। जहां तक था पूरा नोटिफिकेशन हमने जो इंपॉर्टेंट बिंदु थे वो हमने आपको बता दिया है। आपका एप्लीकेशन आज से स्टार्ट हो गया है, आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर दीजिए मित्रों। बाद में साइट थोड़ा स्लो हो जाएगी तब आपको दिक्कत होगी, आप तुरंत इसका जो है जा करके एप्लीकेशन जो है फॉर्म भर दीजिए। ओके, तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा। ओके, मैं अंत में एक बार फिर कहता हूँ, अगर आपको कोई दिक्कत हो फॉर्म में भरने में तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, आपका सभी सॉल्यूशन प्राप्त होंगे कमेंट बॉक्स के जरिए आपको Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से। तो ठीक है मित्रों, हमें और भी कोई खबर प्राप्त होती है UPSSSC से तो पुनः आपके समक्ष लेकर के आ जाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।